हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे पठन अभियान कार्यपत्रिका क्रमांक संख्या 45, कक्षा चार की Worksheet, सप्ताह है नौवा, दिनांक है बच्चों चौदह मार्च। आज का विषय है मेरी राह। तो नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, जब हमें किसी का खोया हुआ सामान मिलता है तो हम क्या करते हैं? आइए मिलते हैं छोटे से रोबोट टिम टिम से और जानते हैं कि उसे क्या मिल गया है। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। छोटा टिम सड़क पर बैठा धुन में अपनी खोया था। बटन एक आया कूदते फांदते, टिम ने सोचा बटन है किसका। चला ढूँढने बटन का मालिक छोटा था वो, रहा भी मुश्किल समझ ना आया किससे पूछूं, इससे उससे या खुद ढूंढूं। बीचों बीच सड़क पर खड़ा बटन था हाथ में उसके बड़ा, दाएँ मुड़ूं या बाएँ मुड़ूं या लगे सिग्नल से पूछूं। तो देखिए बच्चों, टिम टिम एक रोबोट है, उसके पास एक बटन आया, ठीक है, उसे एक बटन मिला। तो उसने सोचा कि इसका किसका है ये बटन, उसके मालिक को ढूंढता हूँ। अब उसके समझ में नहीं आ रहा था कि किससे पूछूं, ठीक है। सिग्नल से पूछता, लाल से पूछा, हरे से पूछा, लाल ना बोला, हरा ना बोला। सिग्नल ना ही हरा बोला ना ही लाल बोला। चलते चलते मिली रूबी गुड़िया, टिम ने कहा शायद ये बटन है तुम्हारा। तो चलते चलते उसे एक गुड़िया मिली, उसने सोचा शायद ये इसी का होगा। गुड़िया बोली अब दोस्त है हम, संग में रहना मेरे हरदम। अब ये देखिए इसी का बटन खोया था, ये ये वाला बटन। तो गुड़िया को मिलते ही गुड़िया ने बोला कि अब तुम मेरे दोस्त हो और हम दोनों साथ रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ एक कहानी हमने पढ़ी। अब देखिए बच्चों, आपको क्या लगता है, क्या आपको कभी किसी का खोया हुआ सामान मिला है और आपने उसका क्या किया? तो बच्चों, आप सभी को कुछ कुछ खोया हुआ सामान ज़रूर मिला होगा, तो आप सभी लिखेंगे, हाँ मुझे एक बार एक व्यक्ति का पर्स मिला था, पर्स मिला था, मैंने उसे अपने पिताजी को पिताजी को दे दिया था। उन्होंने उसमें रखी हुई आईडी की सहायता से, आईडी की सहायता से उस व्यक्ति को, उस व्यक्ति को फ़ोन करके बुलाया और उसका पर्स उसका पर्स उसे वापस कर दिया। ठीक है बच्चों तो इस तरह से आप सभी को यहाँ बताना है कि कभी अगर आपको ऐसा मौका मिला तो आपने क्या किया। अगला प्रश्न दूसरा है बच्चों, नीचे कविता में आए कुछ शब्दों के अर्थ दिए गए हैं। शब्दों के उचित अर्थ के सामने सही का निशान लगाइए। राह राह का मतलब क्या होता है बच्चों? रास्ता। पहाड़ और बगीचा नहीं होता। मुश्किल मुश्किल होता है, कठिन, कठोर और मदद नहीं होता। ठीक है बच्चों तो इस तरह से आप सभी अपनी Worksheet को हल करें। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में आप सभी मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएँ कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने भी बच्चों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।